हेलो स्टूडेंट्स यार, पहले जो आपके olympiad के एग्ज़ाम थे वो कब थे? फरवरी में स्टार्ट होना स्टार्ट होने वाले थे ना, आ, लेकिन ड्यू टू सत्ताईस को थे क्या? पहले सत्ताईस को डिसाइड किए गए थे कि पहले आपको सत्ताईस को होगा olympiad का एग्ज़ाम। Then जैसे ही सी बी एस ई का जो आया था शेड्यूल की, सॉरी वो तो छब्बीस को था क्या? हाँ सॉरी, हमारा फरवरी में था ना, सत्ताईस फरवरी से होने वाले थे। Then फिर क्या होगा, आ, आप देख सकते हो न्यू शेड्यूल आपको मैं बता देता हूँ। ओके, जो भी आप अपने olympiad कब से होने वाले हैं, तो आप इसके लिए सिंपली है कि वेबसाइट भी है, आप उस पर भी जा सकते हैं, I A P T dot O R G dot in. Okay, ये देख लो, okay, I A P T dot O R G dot in. इसके ऊपर कुछ नोटिस लिंक कर रहे हैं रिगार्डिंग जस्ट ये जो है olympiad के रिगार्डिंग। ओके, सो यहाँ पे एक न्यू नोटिस आया है, उसका मैं आपको जो है पीडीएफ का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्टली उसको देख भी सकते हो। ठीक है बच्चा पार्टी। ओके, सो जो है जैसे हम अगर देखते हैं new schedule for I O Q, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस बाईस। सो संडे को जो है छः मार्च को आपका जो एग्ज़ाम है, दो एग्ज़ाम है, एक तो मैथ का है आई को आई ओ क्यू एम यानी कि मैथमेटिक्स, और आई ओ क्यू जूनियर साइंस है। दो पार्ट में होगा यार ये, एक तो ये ढाई बजे से दो तीस से लेके तीन पैंतालीस तक होगा, और एक जो है चार बजे से लेके छः बजे तक होगा। ओके, जो है आपका जूनियर साइंस वाला है। Then आपका तेरह तारीख को ये सारे के सारे जो एग्जाम है वो संडे को होने वाले हैं। ओके, then तेरह तारीख को आपके दो एग्जाम है, एक फिजिक्स का एक बायोलॉजी का है। फिजिक्स का है तो वो फर्स्ट जो भी ये दो फेज में होगा, नौ से लेके दस पंद्रह तक, और दूसरा होगा दस तीस से लेके बारह तीस तक। ओके, then आपका दूसरा बायोलॉजी है, बायोलॉजी का भी दो फेज में ही होगा। Then बीस तारीख को जो एग्जाम है आपका एस्ट्रोनॉमी है और केमिस्ट्री है। ओके, दोनों दो दो पार्ट में होंगे। ओके, आपका एक पार्ट में सिर्फ और सिर्फ मैथ का एग्जाम है जो कि नौ से लेके एक बजे तक होगा। ओके, और जितने भी एग्जाम है वो सिर्फ और सिर्फ दो दो फेज में होंगे सारे के सारे। जैसे जूनियर साइंस की अगर मैं बात करूँ तो ढाई बजे से लेके तीन पैंतालीस तक होंगे ये। ठीक है, तो कितना हो गया, पैंतालीस मिनट का ही हुआ ना। और एक जो एग्ज़ाम है वो चार से लेके छः तक होगा, तो ये दो घंटे का हो गया। ओके, पाँच छः। ओके, तो इस प्रकार से आपके olympiad के एग्ज़ाम होने वाले हैं, और ये जो है फाइनल नोटिस आ चुका है अभी। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है, okay, thank you, thank you so much. और फर्दर डिटेल के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए future of India YouTube channel को। Thank you.